Our dining table के पिछले एपिसोड में ताने, मिनोरू और यूताका जू जाने वाले होते हैं, पर बारिश हो जाती है और उसकी वजह से उन्हें घर पे टाइम स्पेंड करना पड़ता है। यूताका को उसके भाई यूकी का मैसेज आया होता है, इस वीक का क्या, क्या तुम घर नहीं आ रहे? यूताका सोच रहा होता है उस दिन के बारे में जब वो ये फैमिली के साथ पहली बार रहने आया था। उसके डैड ने कहा था कि अब से तुम ये फैमिली के मेंबर हो, ये अपना ही घर समझो। यूताका यूकी का मैसेज इग्नोर करता है। ऑफिस पे लंच का टाइम होता है। वो मिनोरू और ताने के बारे में सोच रहा होता है। उसे मिनोरू का मैसेज आता है, हमने आज स्टू बनाया है, तुम्हें चाहिए? यूताका लिखता है, यस थैंक यू। मिनोरू पूछता है, तुम अभी बिजी हो? यूताका पार्क में उसे मिलने जाता है। वो उसकी तरफ दौड़ता है और कहता है, सॉरी, क्या तुम्हें बहुत वेट करना पड़ा? मिनोरू कहता है, बिल्कुल नहीं। यूताका कहता है, मुझे भी तुम्हें मिलना था। मिनोरू कहता है, सॉरी, ताने मेरे साथ नहीं है, वो स्कूल में है। यूताका कहता है, ताने नहीं है तो भी मैं खुश हूँ। ये सुन के मिनोरू शर्माता है। यूताका पूछता है, क्या हुआ? मिनोरू उसे एक बैग देता है, हाँ ये ग्रैंडमा ने बनाया था, स्वीट टैरो स्टू और लोटस रूट किनपेरा। उन्होंने थैंक यू कहा हमारा ध्यान रखने के लिए। यूताका खुश हो जाता है। मिनोरू बाय बोल के जा रहा होता है, तब यूताका उसे रोकता है, तुम यहाँ पे हो तो क्यों ना हम लंच साथ में करें, अगर तुम्हारे पास टाइम हो। यूताका स्टू खाता है और वो मिनोरू को राइस बॉल देता है। मिनोरू टेस्ट करके कहता है, ये कुछ नया है। यूताका कहता है, स्पैम और वसाबी मेयो। मिनोरू कहता है, अच्छा कॉम्बिनेशन है। ये सुन के यूताका को अच्छा लगता है। थोड़ी देर के बाद मिनोरू कहता है, थैंक यू जो कुछ भी तुमने किया है, वो लंच बॉक्सेस और बाकी सब। ताने भी बहुत खुश है, वो तब से जू में ही खेल रहा है। थोड़ी देर के बाद वो कहता है, तुम्हें फिर से आना चाहिए और कुछ बनाता है। यूताका अग्री करता है। मिनोरू पूछता है, ये संडे को? यूताका कहता है, मैं फ्री हूँ, हम क्या बनाएं? मिनोरू सोच के कहता है, करी हमने लास्ट टाइम नहीं बनाई थी। यूताका अपने घर पे रेडीमेड फूड गर्म करता है। वो जब सॉसेज खाने जाता है तब उसे ताने याद आता है। वो तीनों करी बनाने के लिए शॉपिंग करने जाते हैं। यूताका पूछता है, स्वीट पोटैटोज ऐड करने हैं? ताने हाँ कहता है। मिनोरू कहता है, ये थोड़ा अजीब नहीं है? यूताका कहता है, एक बार मेरे लैंडलॉर्ड ने मुझे स्वीट पोटैटोज दिए थे जब मैं करी बना रहा था, मैंने ऐड कर दिए, अच्छा था। यूताका ताने को पूछता है, तुम्हें क्या पसंद है? ताने कहता है, पंपकिन, चीज़ और पीस। यूताका कहता है, सच में तुम्हारा टेस्ट अच्छा है? मिनोरू कहता है, जो मैं रेस्टोरेंट में काम करता हूँ उसने वहाँ पे ट्राई किया था। यूताका मिनोरू को पूछता है, तुम्हें क्या पसंद है? मिनोरू कहता है, वेल कुछ पर्टिकुलर नहीं, यूताका पूछता है तो तुम्हें क्या नहीं पसंद? ताने आंसर करता है, उसे शिटाके मशरूम्स बिल्कुल नहीं पसंद। यूताका सरप्राइज होता है। ताने कहता है, तुम ठीक से नहीं खाओगे तो तुम बड़े नहीं होंगे। मिनोरू कहता है, मैं तुमसे ऑलरेडी बड़ा हूँ। एकदम से यूताका रुक जाता है क्योंकि यूकी वहाँ पे होता है। यूताका एक्सप्लेन करता है, ये मेरा बड़ा भाई है। यूकी कहता है, ऐसी जगह पे तुम क्या कर रहे हो? यूताका कहता है, चीज़ें खरीदने आया। यूकी कहता है, एनीवे तुम कल क्यों नहीं गए थे? डैड की सिक्सटियथ बर्थडे थी, तुम्हें मॉम का मैसेज नहीं मिला? यूताका के पास कोई जवाब नहीं होता। यूकी कहता है, तो तुम बिल्कुल भी नहीं बदले, फाइन, मैं उन्हें बता दूंगा कि तुम जिंदा हो। और यूकी चला जाता है। हम फ्लैशबैक फिर से देखते हैं जिसमें यूताका के डैड कहते हैं कि अब तुम ये फैमिली के एक मेंबर हो, अपना ही घर समझो। यूकी कहता है, हाँ मैं ये एक्सेप्ट नहीं करूँगा, मुझे कोई छोटा भाई नहीं चाहिए। वो लोग डिनर कर रहे होते हैं और यूताका को नाइफ और फोर्क यूज़ करना नहीं आता। यूकी कहता है, तुम्हें तो ढंग से खाना भी नहीं आता। जब ये होता है सब कुछ बुरा टेस्ट करता है। उनके पेरेंट्स ये इग्नोर करके यूकी को पूछते हैं कि उसका रिजल्ट कैसा था। मिनोरू के घर पे वो सब करी बना रहे होते हैं। मिनोरू मीट लेने जाता है। वो कहता है, हम यूजुअली पोर्क खाते हैं पर हर फैमिली का अपना तरीका होता है। वो यूताका को पूछता है, तुम्हारी फैमिली का क्या? यूताका आंसर नहीं दे रहा होता। ताने कहता है, मुझे बीफ चाहिए। मिनोरू कहता है, नहीं बीफ एक्सपेंसिव है। यूताका अपने में ही खोया होता है। मिनोरू से बुलाता है। यूताका एकदम कहता है, हम करी में चॉकलेट डाले तो वो अच्छा टेस्ट करेगा। ताने कहता है, हाँ चॉकलेट? यूताका कहता है, ये एक सीक्रेट फ्लेवर है। वो करी बनाते हैं। खाने के बाद यूताका कहता है, मिनोरू तुम बहुत अच्छी करी बनाते हो। मिनोरू शर्माता है, ऐसा कुछ नहीं है। ताने कहता है, नहीं तुम एक जीनियस हो। मिनोरू कहता है, नहीं मैंने सिर्फ इंस्ट्रक्शंस फॉलो की। यूताका ताने को कहता है, वो एक जीनियस है ना? ताने कहता है, हाँ। वो पूरी करी ख़त्म कर देते हैं। वो खाने के बाद बैठे होते हैं और मिनोरू पूछता है, आज तुम्हारे भाई को जो हम मिले वो तुम्हारे जैसा बिल्कुल नहीं लगता, क्या वो नज़दीक में रहता है? यूताका उसकी ओर नहीं देख पाता और उसे कोई जवाब भी नहीं दे पाता। मिनोरू सिर्फ नॉड करता है। तभी उसके डैड की आवाज़ आती है, कितनी अच्छी स्मेल है। वो उनके साथ बैठ जाता है। मिनोरू कहता है, सॉरी हमने पूरा फिनिश कर लिया। डैड बहुत डिसअपॉइंट होते हैं, अरे मैंने कुछ खाया भी नहीं था करी की वजह से। वो ताने के साथ मस्ती करते हैं। मिनोरू कहता है, ताने टेबल क्लियर करने में मेरी हेल्प करो। उनके जाने के बाद यूताका कहता है, सॉरी आपके लिए नहीं है। डैड कहते हैं, कुछ नहीं कुछ नहीं यूकाता, तुम हमें अपनी फैमिली ही समझो और ये तुम्हारा घर ही है, ओके? मिनोरू और ताने आते हैं। मिनोरू कहता है, अगर हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करें तो चलेगा? डैड कहता है, हाँ ताकि एकदम ब्लैंड और वाटरी बन जाए ना। बिल्कुल नहीं, मुझे ऐसी करी नहीं खानी। ताने कहता है, सॉरी डैड। वो आगे बात करते हैं पर यूताका उस पर ध्यान नहीं दे रहा होता। शाम को यूताका घर जाने के लिए रेडी होता है। वो डोर खोलने ही वाला होता है। मिनोरू कहता है, वेल क्या तुम ठीक हो?
यूताका कहता है, तुम किसकी बात कर रहे हो? मिनोरू कुछ नहीं कह पाता। यूताका कहता है, गुड नाइट। मिनोरू भी उसे गुड नाइट कहता है और यूताका घर जाता है। घर आके वो अकेला बैठता है और अपने भाई के बारे में सोचता है। मिनोरू भी युकाता के बारे में सोच रहा होता है। उसके डैड आके पूछते हैं, युकाता ठीक है? वो बहुत खुश नहीं लग रहा था। मिनोरू कोई आंसर नहीं देता। डैड कहते हैं, तो मैं सोने जा रहा हूँ। मिनोरू अपनी मॉम की फ़ोटो को देख के कहता है, लगता है हमारी फैमिली अकेली ही नहीं है जिसमें मुश्किलियाँ हैं। और यहाँ पे our dining table का फोर्थ एपिसोड ख़त्म होता है। ये एपिसोड में बहुत कुछ था नहीं। एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि मिनोरू और ताने के डैड युताका को युताका की बजाय युकाता कहते हैं, जैसे ताने उसे बुलाता है वैसे। ये फैमिली सच में एक दूसरे में इंटीग्रेट हो रही है, युताका की ओरिजिनल फैमिली जैसे नहीं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। ये वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको अगले वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।